हाई फेंड्स वेलकम टा और चैनल मेट्रो एलेक्ट्रो आज मैं कुछ क्वेशन्स का अंसर दे रहा हूँ एक सब्सक्राइबर हमको इतना सारे टॉपिक दिया है तो पहले तो मैं आपको बहुत बहुत धन्य बात दे रहा हूँ इतना सारे अच्छा टॉपिक देने के लिए तो मैं ट्राइ करूँगा तो इतना सारे टॉपिक कोबर करने के लिए इस वीडियो में और लास्ट तक मैं एक वीडियो भी प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा और कैसे क्या होता है तो इस वीडियो का पहला क्वेशन है हाव टू चेक कस्टोमर्स एंड रेसिविंग पावर मतलब मैं फीजिकल एक कैसी कास्टोमर को घर तक ने जाऊंगा मैं Olt में देखुँगा कौन सा कस्टोमर का का स्टोमर का वस्रेशन हों हो में कितना पावर है यह बहुत आचाए क्टोपिक है तो ठीक है मैं इस टोपिक को मैं लास्ट बीडियो का लास्ट में प्रैक्टिक के लिए वांस इने वीक और मंथ यह बहुत आच्छा कुश्यन है एक्शली हम लोग जो इपोन और जीपोन यूज करते है ना इस इपोन में अभी तक तो वह जो फंक्शन नहीं है अवेलेबल नहीं है लेकिन कुछ उच कमपनी में यह फंक्शन अवेलेबल है हुआई सिसको नहीं है फंक्शन नहीं है लेकिन में एक तरीका है यह मेरा मांतली वीकली आप रिस्टर्ट कर सकते हैं अटमेटेकली ठीक है अब आता है थार्ड नमबर क्वेस्टेन पर हाउ टू आटो स्विच टू दा बेककप लाइन थू प्रोल्टी यह सच में यह बहुत डिफिकल्ट प्रोब्लेम है एक्चली मैक्सिमाम इंटरनेट का जो कंप आना परता है CTRL रोम पर उसके बाद मैन लाइन ओपन करके बेककपलाइन करना परता है लेकिन ओल्ती में यह वाला फंक्ष्ण है धोनों इन्पूट में लाइन और बेककापलाइम आ इन्पूट करेंगे जो लाइन काड़ पर जाएगा, फाइबर केड़ व्हाइबर काड how to maintain the temperature of the OLT OLT का temperature increase होने के बाद बहुत सारे प्रोब्लम आता है OLT में फेले तो प्रोब्लम होता है OLT रिस्टर हो जाता है ठीक है है हैंक हो जाता है और OLT का जो पावर है ना ACP PON का पावर ACP PON का पावर कम हो जाता है स्क्रीन पर देखे टेमपराचर किया है 45, 39, 44 वो PON का है ठीक है तो आप ध्यान पर रखे PON का जो टेमपराचर है ना 55 और 60 उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए ठीक है उससे ज्यादा होगा ना जो पावर है ना पावर घड़ जाएगा ठीक है तो आप ये ध्यान रखे जो आपका कौन का जो पावर है वो पौन का पावर जाएदा नहीं होना चाहिए अप क्वेशं है क्वेशन है कोई इस टेमपराचर को मैंटेन कैसे करेंगे OLD का अंदर ऐसे कुछ फिचर्स नहीं है जो आप तेमपराचर को मैंटेन कर सक Insurance जो करना है आपको भाहर से ही करना है ठीक है एक अपरटर देखिए कैसे किया आपका कॉंडूल रूम का जो टेंपरेचर है और 40डी की नीचे होना चाहिए ठीक है एसी नहीं हो तो आपका जो पंका है वो ट्वेंटिफोर आउर्स चला के रखना है फाइब नमबर कॉईशन ह सच में यह टोपिक बहुत है अच्छा है क्योंकि आप रूम में बेठे बेठे आपका कस्टोमर का जो ओनू रॉटर का पाश्वाट है आप चेंज कर सकते चेंज कर सकते सकते आपका फीसी कल ए कस्टोमर के तक जाने का जरूर्त नहीं तो यह बहुत ही इंपोर्टिफेन एक टॉपिक है एक्शली किया होता है ना मैं एक कॉंपनी में काम करता हूँ तो इसलिए होता कि है कोई आपारटर के पास जब मैं OLT को कॉंट्विय करने जाता हूँ ना तो अल्डी उनका OLT चलता है ठीक है तो इसलिए R&D करने का मौका नहीं मिलता है ठीक है तो मैं R&D करने का जब मौका मिलेगा ना मैं ये वीडियो में जरूर करूँगा 100% ये वीडियो में करूँगा ठीक है करके मैं आप्लोट करूँगा ओके 7 नमबर टोपिक है QOS and Port Forwarding एक्शली इस टोपिक का कॉंसेप्ट मेरा क्लियार नहीं है इसलिए इसके बाड़े में कुछ बाता नहीं सकता हूँ 8 नमबर टोपिक मैनेजिंग फाइबर पावर आफ पॉनसेपी पॉट्स एक्शली ये जो क्वेशन है क्वेशन का अंसर ये होगा जो ब सकते तो ङुक्ठ मेरे हीशाब से नहीं है अलोगिन कर आप मैनिल कर सकते है लेकिन मेरे हिसाब से एसे पी पॉन में आपका यह मैनेज करने का ज़रुवत नहीं है नाइन नमबर क्वेशन माल्टिबल इन्पूट लिंक्स टुवान आउटपूट थो ओयल्टी मतलब सेम ओयल्टी में आप दो तीन इन्टरनेट का कमपने आप इन्पूट करके कैसे मिक्सिंग करके चलाएंगे इस टोपिक का उपर मैं तीन वीडियो अल्रेडी अप्रूट कर चका हूँ तो प्लीज एक बार देख लिजिए मेरा इस वीडियो बहुती डिटेल से में किया है ठीक है दो ओयल्टी एक सत मिक्स करके कैसे चलाएंगे दो तीन इन्टरनेट सिंगल ओयल्टी में मिक्स करके कैसे चलाएंगे दो तिनी इंटरनेट का कमपनी दो ओयल्टी में मिक्स काके कैसे चलाएंगे एतना सरे वीडियो में डाला है ओल्रेडी मिक्सिंग का वीडियो ठीक है तो प्लीज एक बर देख लीजिए आपको लास्ट पॉइंट है ब्रेकडाउन अफ ओयल्टी ट्राबल शुटिंग और ब बोला था कोई भी एक टोपिक का उपर में आज वीडियो प्रैक्टिकली दिखाऊंगा तो पहले बहुत टॉपिक है वह है हाउट चेप कास्टमर से इन रिसीविंग पावर फंदा वेल्टी मतलब वेल्टी सा आप आपका जितना कस्टमर होगा इतना कस्टमर का वहनू का पावर कितना है वह ऑप फंदी से आप आप मंशेंग कर सकते हैं तो पहले वेली तो जाएंगे वेलुग हां थाकिर आप उलूवार जाक्टिक करेंगे दिक दिक या पर शीम कास्टमर को आपको देखना चाते हैं ठीगए अ-टीडा आपको एकक डिककली आप चास्टमर छ ज्यादा मिल जाए ज्यादा टाइम लगेगा तो इसलिए आपका जितना कास्टुमर है पूरा कास्टुमर देखने के लिए आपका CP, OPIM डाइक पर क्लिक कीज़े तो देखिए पॉन 1 पर मेरा इतना कस्टुमर है ठीक है और कस्टुमर का जो सिरियल नंबर और कितना पावर है और पावर भी आप यहाप दिख जाएंगे देखिए देखिए मैनस 19, 21, 25 यह सारे रिसीविंग पावर है मतलब कस्टुमर का जो वहिनू पर कितना पावर दे रहा है ठीक है कितना पावर पर आपका वहिनू चल रहा है ठीक है वह पावर है तो यह पॉन 1 का है मैं आपका जितना सारे कस्टुमर है वो सारे कस्टुमर का एक साथ देखना चाहते है तो ओल क्लिक करने के बाद आपका जितना कस्टुमर आपका नेटवर्क में चेल रहा है इतने सारे कस्टुमर का आप यहापे डेटा मिल जाएगा लेकिन एक प्रोब्लेम है यहापे जो प करेंगे सापोज जो माइनस 30 डीबी जो पावर देख रहा है वह वह इनुको मेरा जो पावर मिठर है मिठर से में डारेक्ट फीजिकली चेक करूंगा चेक करने के बाद यह जो पावर है पावर आएगा लगबक माइनस 24 25 ऐसा कुछ है आप आपका नेटर में प्रैक्टिकली यह कर सकते हैं ठीक है यह था आज का मेरा वीडियो अच्छा लगए तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करना तो नेक्स्ट वीडियो पर मिलते हैं मैरा और एक चनल है बेंगुली व्यूर्स के लिए मेट्री एक्ट्रो बांगला सेम वीडियो बेंगुली पर देखने क के लिए डिस्क्रिप्शन बोक्स पे दिये जाने बाला लिंक पे क्लिक कीजिए थेंक्स पर वाचिंग तो